Welcome to AF monitor. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Ecom express का पैनल आप किस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं और जो है आप ज़्यादा से ज़्यादा पार्सल जो है किस तरीके से डिलीवर कर सकते हैं अपने कस्टमर को कैश ऑन डिलीवरी और प्रीपेड दोनों तरीके के पार्सल जो है आप इससे जो है वो डिलीवर कर सकते हैं घर बैठे। तो चलिए हम जो है कस्टमर पैनल को लॉगिन करते हैं। लॉगिन करने के लिए आपके पास में यूज़र नेम और पासवर्ड होना चाहिए और इसको लेने के लिए आपको जो है इसके पैनल पे जाकर के आपको रजिस्टर्ड करना होगा। अगर आपको रजिस्टर्ड वाली वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो चलिए अभी जो है हम अपना पैनल लॉगिन करते हैं। लॉगिन करने के लिए हम जो है अपना यूज़र नेम और पासवर्ड जो है वो एंटर कर लेते हैं। करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं welcome to dashboard, ये यहाँ पे जो है हमें मैसेज शो कर रहा है। ठीक है, तो हमारा जो पैनल है वो लॉगिन हो चुका है। Ecom express का जो पैनल है वो थोड़ा स्लो चलता है, आपकी चाहे इंटरनेट की स्पीड कितनी भी हाई हो, लेकिन जो पैनल है इनका वो थोड़ा स्लो चलता है। अभी जो है हम पैनल में देखते हैं कि कहाँ पे आप किस तरीके से क्या चीज़ को देख सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं साइड बार के अंदर यहाँ पे जो है काफ़ी सारे ऑप्शन दिए हुए हैं। यहाँ पे दिया हुआ है डैशबोर्ड, शिपमेंट एक्टिविटी और फाइनेंशियल, ठीक है, और टेक्निकल सपोर्ट मास्टर्स। तो यहाँ पे जो है सारे के सारे ऑप्शन साइड बार में दिए हुए हैं। यहाँ पे हम इसको देखते हैं, डैशबोर्ड पर अगर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे जो है समरी, पिकअप समरी और pendency, non delivery report, download POD मतलब पे ऑफ डिलीवरी, ठीक है, आरटीएस पीओडी। तो ये सारे के सारे ऑप्शन जो है हमें यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। ठीक है, तो अभी जो है हम यहाँ पे देखते हैं शिपमेंट एक्टिविटी। शिपमेंट एक्टिविटी में आप देख सकते हैं ए डब्ल्यू बी सर्च। अगर आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे जो है आप क्लिक करने के बाद में अपना ए डब्ल्यू बी नंबर जो है वो सर्च करके देख सकते हैं। ठीक है, दूसरी चीज़ है शिपमेंट मैनिफेस्ट। यहाँ पे जो है आप अपना कोई भी पार्सल क्रिएट कर सकते हैं अपने कस्टमर तक पहुँचाने के लिए। Generate A W B, Ecom Express के अंदर सबसे मेन चीज़ क्या आती है कि आपको ए डब्ल्यू बी नंबर जो है वो पहले जनरेट करना होता है, उसके बाद में जो है आपको शिपमेंट क्रिएट करनी होती है। लेकिन डिलीवरी में क्या है कि डिलीवरी में आप शिपमेंट जो है वो क्रिएट करो और उसके बाद में जो है ए डब्ल्यू बी नंबर आपका जनरेट होता है। अपलोड ऑर्डर्स के अंदर क्या ऑप्शन है कि आपके पास में एक एक्सेल फाइल होगी, उस एक्सेल फाइल के अंदर आपने जो अपनी ऑर्डर की डिटेल्स है और कस्टमर की डिटेल्स है, जहाँ पे डिलीवर करना है, जहाँ से पिकअप करना है और क्या ऑर्डर है, वो सारी डिटेल्स जो है भरने के बाद में आपको जो है वो फाइल जो है वो अपलोड करनी है। जैसे ही आप अपलोड करेंगे तो आपके ऑर्डर जो है वो क्रिएट हो जाएंगे। इसी की वजह से जो हूँ मैं Ecom express के पैनल को यूज़ नहीं करता हूँ, लेकिन अभी जो है इनका न्यू पैनल आने वाला है, मेरी टीम से भी बात हुई थी, तो उसके उसके अंदर देखते हैं क्या चेंजेस आते हैं। तो उसके बाद में हम देखते हैं कि हम इसको ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ में लें, क्योंकि इसकी जो सर्विस है वो डिलीवरी के मुकाबले ज़्यादा है। तो यहाँ से आप इसके नीचे देख सकते हैं प्रिंट शिपमेंट लेबल और एन डी आर।
तो यहाँ पे जो है आपको सभी ऑप्शन मिल जाते हैं। आपको यहाँ पे फाइनेंशियल का ऑप्शन मिल जाता है। फाइनेंशियल पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको दिख दिख रहा है रेमिटेंस। तो रेमिटेंस ये वो है कि जिसके अंदर आपका जो कैश ऑन डिलीवरी का पेमेंट होता है वो शो होता है, ठीक है। यहाँ से जो है आपको टेक्निकल मतलब pin code coverage, pin code embargo, rate calculator, API document, training video, सारे के सारे ऑप्शन आपको जो है Ecom Express के पैनल में मिल जाते हैं, ठीक है। उसके बाद में आपको अगर सपोर्ट चाहिए तो सपोर्ट पे क्लिक करने के बाद में ई कॉम कॉन्टैक्ट, your contact, यहाँ पे जो है आपको सभी तरह के ऑप्शन मिल जाते हैं। इसका जो आपको पैनल मिलेगा वो मिलेगा सरफेस और एक्सप्रेस। ये जो है मतलब दो पैनल होते हैं। दो पैनल मतलब एक पैनल से आप इंटरनेशनल शिपमेंट लगा सकते हैं और एक पैनल से जो है आप डोमेस्टिक शिपमेंट लगा सकते हैं। लेकिन डिलीवरी के केस में क्या है कि डिलीवरी भी पहले अलग-अलग पैनल प्रोवाइड करता था, लेकिन अभी उसने न्यू पोर्टल के अंदर दोनों को जो है वो मर्ज कर दिया है, ठीक है। तो अभी देखते हैं कि Ecom Express का न्यू अपडेट आने वाला है, तो न्यू अपडेट के अंदर ये क्या चीज़ लेकर के आते हैं और जो भी चीज़ ये लेकर के आएंगे उसके लिए मैं आपको वीडियो बना करके अच्छे तरीके से समझा दूंगा। और अगर आपको कोई भी चीज़ समझ में नहीं आ रही है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया हुआ है उस पर क्लिक करके आप जो है अपनी क्वेरी जो है वो फिलअप करें। जैसे ही आप अपनी क्वेरी फिलअप करते हैं और आपका ईमेल मुझे मिलता है तो मैं आपसे ज़रूर कांटेक्ट करूंगा। आज की वीडियो को यहीं पर ख़त्म करते हैं। वीडियो को रोकने से पहले मैं आपको एक चीज़ ज़रूर कहना चाहूँगा, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।